नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 8 मई 2020 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी दैत्य गुरु को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज शुक्रवार है, ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष की आज प्रतिपदा तिथि है जो दोपहर में एक बजकर के एक मिनट तक है और इसके पश्चात द्वितीया तिथि है। विशाखा नक्षत्र है जो प्रातःकाल आठ बजकर के अड़तीस मिनट तक है और इसके पश्चात अनुराधा नक्षत्र है। वरियान योग कौलव करण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज वृश्चिक राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के अट्ठाईस मिनट से दोपहर बारह बजकर के इक्कीस मिनट तक का होगा। वही राहुकाल प्रातः साढ़े दस बजे से दोपहर बारह बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ प्राप्त करना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज सर्वार्थ सिद्धि योग है। प्रातःकाल आठ बजकर के अड़तीस मिनट के बाद जब अनुराधा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा, उसके पश्चात पूरे दिन सर्वार्थ सिद्धि योग है। आप सभी जानते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग में कोई भी कार्य प्रारंभ किया जाए उस कार्य की सिद्धि होती है। आज नारद जयंती है। भगवान श्री हरि विष्णु के मन है ये। नारद जी कौन है? तो भगवान के अंगों की अगर हम बात करें तो उनका प्रत्येक अंग सजीव है, एक एक अंग सजीव है। तो भगवान श्री हरि विष्णु के मन के स्वरूप है नारद जी। जैसे भगवान श्री कृष्ण की प्रेम, अगर प्रेम की प्रतिमूर्ति देखनी है तो वो राधा जी थी। राधा जी कोई और नहीं, भगवान श्री कृष्ण की प्रेम की प्रतिमूर्ति थी, प्रेम ही थी। इसीलिए लोग प्राय पूछते थे, पूछते हैं कि उनसे क्यों नहीं विवाह किया, कोई अपने से कैसे विवाह करेगा। वो उनकी प्रेम, प्रेम की स्वरूपा थी। आज नारद जी की जयंती है। दिव्य महाप्रयोग में आज मंगल से संबंधित एक दिव्य सूत्र आपको बताने वाला हूं। मंगल, ऋण से भी जातक को धनवान बना दे। जी हां, ऊर्जा के कारक हैं ये मंगल। इनसे संबंधित एक अद्भुत सूत्र आपको बताऊंगा। आप देखिए आपकी जन्म कुंडली में कहां बैठे हैं मंगल। तो दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। सूर्य और बुध युति बनाकर मेष राशि में संचरण कर रहे हैं, शुक्र वृषभ राशि में और राहु मिथुन राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं चंद्रमा वृश्चिक राशि में और केतु धनु राशि में संचरण कर रहे हैं। शनि और गुरु युति बनाकर मकर राशि में संचरण कर रहे हैं और मंगल कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। मंगल अगर जन्म कुंडली के द्वितीय भाव में बैठे हो मंगल, तो ऐसा जातक अपने जीवन काल में प्रवासी, यानी या तो अपने जन्म स्थान से सदैव दूर रहे, विदेश रहे, या उसका आना जाना सदैव कहीं ना कहीं लगा रहे। ऐसा जातक जमीन इत्यादि की खरीद फरोख्त करके बड़ा पैसा अर्जित कर सकता है। ऐसा जातक शेयर मार्केट, लॉटरी, सट्टा, जुआ से भी जबरदस्त पैसा हासिल करता है। ऐसा जातक ऋण से धनवान होता है। ऐसा जातक भोग और सुखों का भोग करने वाला होता है। आम शब्दों में कहूं तो भोगी प्रवृत्ति का होता है, सुखों का भोग करने वाला होता है और अपने जीवन काल में हर वो सुख जो काम इंसान को चाहिए हासिल कर लेता है। यह मंगल के कुंडली के द्वितीय भाव में होने से होता है। सूत्र स्वतः ही सिद्ध है। मंगल यहां बैठ करके अपनी सातवीं दृष्टि अष्टम, अष्टम पर, आठवीं दृष्टि नवम पर और चौथी दृष्टि पंचम भाव पर डालेंगे। धन भाव में बैठे मंगल जमीन इत्यादि से धन लाभ कराना। अब यहां पर बैठ के वो पांचवें भाव पर दृष्टि डालेंगे, जो जनता का धन है तो लॉटरी सट्टा जुआ का पैसा भी वो दिलवा देते हैं। आकस्मिक धन लाभ अष्टम भाव पर दृष्टि डाल करके और भाग्य भाव पर दृष्टि डाल करके भाग्य जातक का सहयोग देने वाला बन जाता है। हालांकि निसंदेह ऐसे जातक की वाणी थोड़ी कड़वी होती है, मुंहफट प्रवृत्ति का होता है, लेकिन ऐसा जातक लाइजनिंग का काम करे, सामान्य शब्दों में कहूं तो दलाली से संबंधित जितना भी काम है वो करे, जातक को खूब फायदा उससे होगा। चलते हैं राशिफल की ओर, बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं, आपकी राशि से नीच राशि में गोचर कर रहे हैं। हालांकि उन पर शुक्र की दृष्टि पड़ रही है। शुक्र के दृष्टि संबंध से भी गजकेसरी योग का निर्माण तो होता है, लेकिन यहां पर केमद्रुम योग, केमद्रुम योग जो चंद्रमा को लग रहा है, चंद्रमा नीच राशि में है तो केमद्रुम योग भंग उनका नहीं कहा जा सकेगा, पर फिर भी अष्टम भावगत चंद्रमा का नीच भंग अष्टम में होने से अवश्य हो जाएगा। और ये एक विचारणीय तथ्य कि देखा जाए तो जहां भी आप रहेंगे, कार्यस्थल पर हैं, अगर आपकी छुट्टी नहीं है, आप घर पे रह करके काम नहीं कर रहे हैं, तो याद रखिएगा लोग आज आप पर हावी होने की कोशिश करेंगे, आपको दबाने की कोशिश करेंगे। आपको हो सकता है आज परेशानी का अनुभव हो। आपको अपने मन पर नियंत्रण रखना होगा क्योंकि मन ही पीड़ित हो रहा है। और जरूरत पड़े तो थोड़ा शांत होइए, जरूरत पड़े तो थोड़ा झुक जाइए, जरूरत पड़े तो थोड़ा चुप रहिए। लोग अगर आपसे नाराज हो रहे हो तो आपको अपनी बात रखने की आवश्यकता नहीं, वक्त आने पर फिर अपनी बात आप रखिएगा। कार्यस्थल पर हो सकता है बॉस की तरफ से या जो उच्चाधिकारी हैं उनसे प्रेशर आ जाए। जो लोग घर पे रह करके काम करें उनके लिए भी दिन ठीक नहीं है। मन में कोई ना कोई अधीरता और बेचैनी पूरे दिन जारी रहेगी, मन अशांत रहेगा। हो सकता है ये नौकरी जाने से संबंधित कोई सूचना को लेकर कोई हो या कोई और समस्या हो जिसके कारण मानसिक अशांति आज आपको बनी रहने वाली है। कोशिश करिए शांत रहने की कोशिश करिए। व्यापारियों के लिए भी दिन बहुत ज्यादा अनुकूल दिखाई नहीं पड़ता, भाग्य बिल्कुल साथ नहीं दे रहा है, तो व्यापार में कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव की स्थिति बनी रहेगी। तो आपको बता दूं, मेष राशि के हैं, लड़ाई झगड़ा वाद विवाद हर परिस्थिति में आपका नुकसान होने वाला है। इस अतः इस परिस्थिति से बिल्कुल दूरी बना करके रखिएगा। लव लाइफ के लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है। जीवन साथी से आपका संबंध ठीक ठाक रहेगा। जीवन साथी का सहयोग ही आज आपके लिए बहुत जरूरी है। मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थी हैं तो मेहनत ज्यादा करनी होगी, परिणाम थोड़ा कम ही निकल करके आ रहा है। विद्यार्थियों के लिए भी दिन बहुत अच्छा नहीं है। हालांकि कोई प्रतियोगी परीक्षा आप देने वाले हैं तो वहां पर जो परिणाम आएगा उससे आप अवश्य संतुष्ट होंगे। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य बिल्कुल सामान्य है, परंतु लापरवाही न हो, क्योंकि लापरवाही होने से सेहत में परेशानी आ सकती है। आज आपको ऐम सरस्वती, मां सरस्वती का ये बीज मंत्र, इस बीज मंत्र का 108 बार जप करना चाहिए। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। वृषभ की बात कर लें तो मन में आज भटकाव पूरे दिन लगे रहने वाला है। संवेदनशीलता भी आज आपके अंदर कुछ ज्यादा ही होगी। किसी भी बात पर जरूरत से ज्यादा प्रतिक्रिया देने से आपको बचना होगा। मन अशांत रह सकता है, किसी न किसी बात की चिंता आज आपको सताएगी। आपके लिए ज्यादा अच्छा यह रहेगा कि आज कुछ धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन करें, रहस्यपूर्ण विधाएं उनमें अपनी रुचि बढ़ाएं। जो लोग कार्यस्थल पर हैं उनके लिए दिन ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। व्यापारियों को व्यापार में बदलाव करने का मन बनेगा, लेकिन व्यापार में नई योजनाएं अभी लेकर के आए भी हैं तो अभी उसको शामिल मत करिए, उस पर काम करना, उस पर पैसा लगाना ठीक नहीं है। लेन देन के मामले में पूरी तरह से सावधानी रखिए और आज बेवजह किसी से मत उलझिए, क्योंकि घर के माहौल को भी देख रहा हूं कि ठीक नहीं है। ये सब आपके कारण हो सकता है, जीवन साथी से अनबन हो सकती है, आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल रखना होगा। और विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो अपने परिणाम से आप असंतुष्ट होंगे, पढ़ाई को लेकर के भी दिन ठीक नहीं। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो कफजन्य रोग, स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी हो सकती है। अगर कोई शक हो तो तुरंत डॉक्टर से मिलिए। बजरंग बाण का पाठ करिए 3 बार। लकी अंक आपके लिए 4, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। मिथुन की बात कर लें तो अपनी योजना अपनी योजना आज आप किसी से भी शेयर मत करिए। कार्यस्थल पर हैं तो पूरी तरह मुस्तैद रहिए, विशेष करके अपनी सेहत को लेकर के किसी षड्यंत्र का शिकार हो सकते हैं। एक बात बता दूं कि आज पुरानी बातें याद करके आपका मन थोड़ा खुश भी होगा और अंदर ही अंदर दुखी भी आप होंगे। सामूहिक कोई कार्य कर रहे हैं, समूह में हैं आप, विशेषकर डॉक्टर हैं या प्रशासन से संबंधित हैं आप, या कोई भी कार्य आप कर रहे हैं, जरा तालमेल बिठा करके अपने साथ के लोगों से और जनता के साथ, सबके साथ तालमेल बिठा करके चलिएगा, नहीं तो मुश्किल में पड़ेंगे। और व्यापारी हैं, साझेदारी का कोई काम है आपका तो आज बहुत सावधान रहना है, व्यापार में नुकसान और परेशानी की स्थिति बन रही है। कार्यक्षेत्र पर है तो विवाद की संभावना है और घर पे रह करके काम कर रहे हैं तो भी कहीं ना कहीं आपको बेवजह परेशानियों से जूझना पड़ सकता है। आपको बात बात पर क्रोध आएगा, झुंझलाने की आवश्यकता नहीं। और विशेष करके जीवन साथी के साथ संबंध को बहुत सावधानी पूर्वक संभाल कर चलिए। जीवन साथी के साथ बातचीत करिए ताकि कोई परेशानी हो, गलतफहमी हो, दूर हो जाए। प्रेम प्रसंग के लिए अगर देखा जाए, प्रेम संबंध के लिए देखा जाए तो दिन सामान्य है, कोई दिक्कत नहीं है। प्रेमी से आज आपको सम्मान और प्यार मिलेगा। मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों को आज थोड़ा कष्ट दिखाई पड़ रहा है, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा और कोई परीक्षा इत्यादि ऑनलाइन देते हैं तो असफलता, मानसिक अशांति से गुजरना पड़ेगा, तनाव की स्थिति है और सेहत में भी परेशानी हो सकती है, सो जरा सावधान रहिए। आज प्रातःकाल चिड़ियों को कुछ दाना वगैरह डालिए, उससे आपको थोड़ी शांति मिलेगी। लकी अंक आपके लिए दो और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। कर्क की बात कर लेते हैं। कर्क राशि के जातकों के लिए अगर कार्यस्थल पर है तो जिम्मेवारियां बढ़ने वाली हैं। जितने भी कार्य हैं उनको कैसे करना है, जो भी कार्य आपको दिया जा रहा है कैसे अच्छे से कर सकें आप, जिसका आपको शत प्रतिशत उसका इनाम मिले, तो इसके लिए क्या करिए, योजनाबद्ध ढंग से काम करिए। आसपास के लोगों का सहयोग लीजिए, सभी आपके काम की तारीफ करेंगे। आज हो सकता है घर पे रह करके काम कर रहे हो तो घर में कुछ बदलाव की इच्छा होगी, हो सकता है घर की साफ सफाई आप करेंगे। वहीं आज हर मामले में आपको आपके परिवार और संतान से सहयोग प्राप्त होगा। देखा जाए तो आज काम के साथ साथ अगर आप घर पे हैं तो ज्यादातर आपका समय मनोरंजन के किसी कार्यक्रम में बीतने वाला है, जो कि बहुत अच्छा है। इससे मन को हल्कापन और शांति मिलेगी। प्रेमी या जीवन साथी से आज आपको बहुत सहयोग मिल सकता है। यह बातों का ही सहयोग होगा, बातचीत होगी, उससे सहयोग मिलेगा। व्यापारियों के लिए दिन लाभदायी है, निवेश करना चाहते हैं तो लाभ मिलने वाला है। और आज कुछ नया नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिए। जो पुराना चल रहा है उसे ही करिए। निवेश इत्यादि शेयर मार्केट में करते हैं तो आज मत करिए। जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलेगा, इस मामले में दिन बहुत बढ़िया है। और आईटी फील्ड के विद्यार्थियों के लिए भी देखा जाए तो मेहनत का से भरा है दिन, लेकिन समय बहुत बढ़िया है आपके लिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो जरूरी कोई चेकअप है, विशेषकर स्वास्थ्य से संबंधित या मौसमी बीमारी, आजकल मौसमी बीमारी तो आप जान ही रहे हैं, तो तुरंत डॉक्टर से जाकर के जांच करवा लीजिएगा। हालांकि सावधान रहिए, घबराने की आवश्यकता नहीं है। नहाने के जल में आज दो चार बूंद दूध का डाल लीजिएगा और उससे स्नान करिएगा, राहत मिलेगी। लकी अंक आपके लिए आज छह, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। बात सिंह की कर लेते हैं। सिंह राशि के जातकों के मन में आज थोड़ी उथल पुथल की भावना रहने वाली है। हालांकि यह बात तय है कि इस बेचैनी में भी आप अपने सारे काम बड़ी आसानी से कर लेंगे। कार्यस्थल पर है तो जरा विनम्रता का प्रदर्शन करिएगा, अपने क्रोध पर नियंत्रण करिएगा। आपका स्वभाव अनुशासन वाला है, निसंदेह आप क्रोधी भी हैं लेकिन बड़े नेक दिल वाले भी हैं। तो आज बहुत कुछ निर्भर करता है आपके नेक स्वभाव पर। घर पे हैं तो मनोरंजन का कोई कार्यक्रम बनाइए। आने वाले रविवार के दिन छुट्टी कैसे बितानी है, घर में भी रह करके बहुत कुछ तय किया जा सकता है। सब कुछ सुचारू ढंग से चलता रहे इसके लिए आप ऐसा जरूर करिए। समय पर सहायता मिलेगी। और अगर आप कार्यस्थल पर हैं, विशेष करके डॉक्टर हैं या फिर प्रशासन से संबंधित हैं, तो जरा संभल करके काम करिएगा। आज थोड़ी परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। हालांकि व्यापारी हैं तो आमदनी में बढ़ोतरी का योग बन रहा है, खर्च भी होगा परंतु आमदनी अच्छी होगी। कार्यस्थल पर है तो एक और बात आपको बता देता हूं, अपना रवैया आक्रामक मत बनाइएगा, नहीं तो सहयोग जो मिल रहा है वो सहयोग भी चला जाएगा। प्रेमी के साथ समय बीते यानी फोन पर या इंटरनेट इत्यादि के माध्यम से बढ़िया होगा। जीवन साथी के साथ समय जो बीत रहा है बहुत बढ़िया बीत रहा है, इससे घर का माहौल ठीक है और बढ़िया बना करके रखिए। हालांकि एक बात बता देता हूं कि आप अब थकान कहीं ना कहीं हावी होने लगी है और यह बात दिखाई पड़ रही आज आपके चेहरे पर ही अब दिखाई पड़ेगा कि आप थक से गए हैं। पेट से संबंधित अगर कोई बीमारी है तो वो कहीं ना कहीं उसमें राहत आपको मिलेगी। बस खान पान पर कंट्रोल रखिएगा। मां की सेहत का आज अपने ख्याल रखिएगा। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज मेहरून है। कन्या की बात कर लेते हैं। कन्या राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो आज कुछ अलग ही चल रहा है आपके मन में। अपने विचारों को बार बार कुरेदेंगे, परखने की कोशिश करेंगे। अपने आप से आज बातचीत आप कर सकते हैं, बहुत बढ़िया है ये। इसे कुछ लोग खराब समझते हैं, लेकिन अपने आप से बातचीत जब आप इंसान करता है तो कुछ नया निकलता है उसके लिए। धीरे धीरे करके आगे बढ़िए, निसंदेह सफल होंगे। अगर नौकरी को लेकर के मन में कोई परेशानी है तो घबराइए मत, अपने मन की बात अपने किसी जानकार से, मित्र से, दोस्त से, छोटे भाई से शेयर करिए, कोई ना कोई मार्ग अवश्य निकल आएगा। आने वाले दिनों में भी नहीं तो कुछ ना कुछ फायदा मिल जाएगा। नौकरी पेशा है जो लोग कार्यस्थल पर है उनके लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है। बस इतना ख्याल रखिएगा कि सावधान रहिएगा और किसी से वाद विवाद न हो। अगर आप किसी पद पर हैं तो फालतू का दिखावा करके, विशेष करके भीड़ इत्यादि कहीं इकट्ठी है तो उस समय आपको जरा सावधान और शांत रहना है, नहीं तो मुश्किल में पड़ेंगे। आज आपके अंदर जोश थोड़ा ज्यादा होगा और जोश में इंसान ज्यादातर होश गंवा देता है, सावधान रहिए। लव लाइफ के लिए दिन ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। जीवन साथी से अनबन न हो इस बात का ख्याल रखिएगा, नहीं तो अनबन हो सकता है। जोश मैंने बताया ज्यादा है तो अनबन न कर बैठे आप। विद्यार्थियों को मेहनत से सफलता मिलेगी और शारीरिक परेशानियां थोड़ी बहुत रह सकती हैं, सावधान रहना होगा। दिन स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से बहुत अच्छा नहीं है। सामान्य रोगों में अगर देखें तो पेट से संबंधित परेशानी, मानसिक तनाव की स्थिति दिखाई पड़ रही है। आज केसर का तिलक अपने माथे पर करिएगा, काफी फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आज चार और लकी कलर आपके लिए आज बादामी है। बात तुला राशि की कर लेते हैं। तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। घर पे रह करके काम करें तो करियर में बदलाव के बारे में विचार करेंगे। जो भी योजना बनेगी जल्द ही उसके अच्छे नतीजे आपको मिलने वाले हैं। कार्यस्थल पर है तो अपने आंख कान जरा खुले रखिएगा, शांत रहिए, सावधानी से परिस्थितियों का निरीक्षण करिए।
वक्त के साथ बहुत कुछ आपको नया पता चलेगा और बहुत कुछ सीखना है अभी। वहीं जो लोग घर पे रह करके काम कर रहे हैं, आज हो सकता है घर की साफ सफाई इत्यादि पर भी ध्यान देंगे और इससे घर का माहौल भी बढ़िया होगा। घर साफ सुथरा रहे तो मन जरा प्रसन्न नहीं होता है। वहीं देखा जाए तो व्यापारियों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। निवेश करते समय अगर सावधानी के साथ निवेश करें तो धन लाभ अवश्य होगा। आज वाणी पर अपने कंट्रोल रखिएगा, गलत जगह पर गलत बात बोल करके फंस सकते हैं, विशेष करके घर में हैं तो जरा सोच समझ करके बोलिएगा और कार्यस्थल पर हैं तो भी जरा सावधान रहिएगा। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य है। जीवन साथी से अनबन हो सकती है और हो सकता है वही आपकी वाणी के कारण। हालांकि बाद में सब सुलह हो जाएगा, आप सब ठीक कर लेंगे, पर फिर भी परेशानी आ सकती है। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो पिता की सेहत का जरा ख्याल रखिएगा। पिता की सेहत में थोड़ी परेशानी आ सकती है, घर में कोई बुजुर्ग है तो उनकी सेहत का ख्याल रखिएगा। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करना आज आपके लिए बढ़िया होगा। लकी अंक आपके लिए नौ, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। वृश्चिक की बात कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि पर गोचर कर रहे हैं। हालांकि ये नीच के हैं, पर फिर भी आपके मन में कहीं ना कहीं उद्विग्नता तो रहेगी, पर पूर्वाभास होगा। कार्यस्थल पर है तो दूसरों के मन में क्या चल रहा है, दूसरे आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, यह भी अंदाजन आपको पता चल जाएगा। कार्यस्थल पर अधिकारियों का व्यवहार आपके प्रति बहुत अच्छा नहीं होगा, परंतु आपको संयम रखना होगा। आपको संयम रखना होगा और कोई कमी है खुद में तो उसे सुधारने की कोशिश करिए। कार्यस्थल पर शांत रहिए। व्यापारी हैं तो आय व्यय आज सामान्य रहेगा और बहुत ज्यादा पराक्रमी बनने की आवश्यकता नहीं। व्यापारियों को आज शांत रह करके ही काम करना है। घर पे रह करके काम कर रहे हैं तो सारा काम ठीक ठाक ही चल जाएगा, सहयोग मिलेगा, जरूरत पड़ने पर मित्रों की सहायता मिल सकती है, भाइयों से सहयोग मिल जाएगा। आर्थिक दृष्टिकोण से दिन सामान्य है। ज्यादा जल्दबाजी और ज्यादा उत्साह ही भारी पड़ने वाली है। इसी के चलते गलतफहमी हो सकती है, इसी के चलते जीवन साथी के साथ मतभेद हो सकता है, इसी के चलते प्रेम संबंध में परेशानी आ जाएगी। सो आज जल्दबाजी और उत्साह को जरा कंट्रोल में रखना है, तभी दाम्पत्य जीवन सुखद होगा। विद्यार्थियों के लिए समय थोड़ा नकारात्मक सा प्रतीत हो रहा है, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा, इधर उधर की बातें ही मन में चलती रहेगी। आज पिता की सेहत को लेकर के जरा चिंतित आप होंगे, पिता की सेहत में थोड़ी परेशानी आ सकती है, पिता की सेहत बिगड़ सकती है, जरा सावधान रहिए। आज गणेश जी की आराधना करिएगा। गणेश अथर्व शीर्ष का पाठ। लकी अंक आपके लिए आठ, लकी कलर हल्का लाल है। धनु की बात कर लेते हैं। धनुराशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। मन, आपका मन, आपका मस्तिष्क, दोनों के दोनों आज बहुत सक्रिय हैं और ये बहुत जरूरी है। गोचर कुंडली में चंद्रमा बारहवें गोचर कर रहे हैं, नीचभंग योग बना करके। आपको ऐसा लगेगा कि आप जो चाहे वो कर सकते हैं, जो चाहे वो हासिल कर सकते हैं, लेकिन सावधान, कई बार मन में खुराफात भी उत्पन्न होते हैं। सो ऐसा कोई निर्णय मत लीजिएगा। आज आपकी महत्वाकांक्षा थोड़ी ज्यादा ही बढ़ी रहने वाली है, चरम पर रहने वाली है। कोई भी कार्य करिए, अपने साथ के लोगों का उसमें सहयोग लीजिए। कार्यस्थल पर हैं तो आगे बढ़ बढ़ करके सारा काम नहीं करना चाहिए आपको, नहीं तो आपसे गलती हो सकती है। हो सकता है उच्चाधिकारियों से आज आप उनके कोप का भाजन बन जाए, उनसे डांट सुनना तक पड़ जाए और घर पर रह करके काम करें तो कोई बुरी खबर के लिए भी तैयार रहिएगा। आज देखिए धन लाभ की अपेक्षा नुकसान की संभावना ज्यादा दिखाई पड़ रही है। शेयर मार्केट इत्यादि में निवेश करते हैं तो बिल्कुल मत करिएगा। जोखिम भरा सौदा, व्यापारी हैं तो बिल्कुल मत करिए। उधार दिया हुआ पैसा कैसे आए इसके लिए आपको प्रयत्न करना होगा, लेकिन वाणी पर कंट्रोल रखते हुए और कार्यस्थल पर हैं तो जोश में आकर के, घर पे रह करके काम करें तो जोश में आकर के बारीक बिंदुओं की अनदेखी मत करिएगा।
प्रेमी के साथ व्यवहार जरा ठीक ठाक रखिए। दाम्पत्य जीवन में भी आज आपको बहुत ज्यादा सामंजस्य बिठाना है, नहीं तो कोई भयंकर परेशानी खड़ी हो जाएगी दो चार दिनों के लिए। विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो मेहनत करना होगा, परिणाम सामान्यतः ठीक ठाक है और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो दिन अच्छा है। पुराने रोग से आपको मुक्ति मिल जाएगी, स्वास्थ्य में आज सुधार होगा। गायत्री मंत्र का जप जरूर करिएगा ग्यारह बार। और लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। मकर की बात कर लेते हैं। मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? ऊर्जा, आपके अंदर ऊर्जा जबरदस्त रहने वाली है, आत्मविश्वास आज आपके अंदर जबरदस्त रहने वाला है। कार्यस्थल पर है तो कुछ महत्वपूर्ण कार्य बिल्कुल आपके हाथों ही संपन्न होने वाले हैं। दूसरों के साथ अगर काम करना है तो जरा धैर्य बना करके काम करिए, सबके साथ सहयोगात्मक रवैया रखिए। धैर्य सबसे ज्यादा आज आपको बनाए रखना है। दिन बिल्कुल हंसी खुशी बीत जाएगा, कहीं कोई चिंता नहीं, आपके सारे काम निपट जाएंगे। और घर पे रह करके काम कर रहे हैं तो सारा काम निपट जाएगा। जरूरत पड़ने पर अपने उच्चाधिकारियों से, जो आपके सीनियर हैं, उनसे सहयोग मांगिएगा। माता पिता से सम्मान प्राप्त हो। व्यापारी हैं तो व्यापार के लिए दिन ठीक नहीं है, व्यापार पर विवाद की स्थिति बन सकती है, जरा सावधान रहना होगा। जो लोग घर पे रह करके काम करें, आज कुछ नई योजना वो बनाएंगे, बहुत अच्छा है। आज एक बात का बस ख्याल रखिएगा, किसी बात पर उग्र मत होइएगा। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य, जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान अगर करिए तो घर का माहौल बहुत बढ़िया रहेगा। और विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो मेहनत के अनुसार ही परिणाम मिलने वाले हैं। मेडिकल फील्ड के अगर, फील्ड के अगर विद्यार्थी हैं, समय बहुत ही श्रेष्ठ है आपके लिए। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य आज आपका बहुत बढ़िया रहने वाला है। अगर कफजन्य रोग से पीड़ित है या किसी प्रकार के गंभीर रोग से पीड़ित थे, मुक्ति मिलेगी। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन और रात्रि सूक्त का पाठ आज आपके लिए लाभदायी होगा। बात कुंभ की कर लेते हैं। कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? धैर्य, धैर्य बनाए रखना बहुत जरूरी है। भाग्य आपके साथ है, सोचे हुए सारे काम आपके एक एक करके पूरे हो जाएंगे। अपनी सेहत का जरा ख्याल रखिएगा। अगर कार्यस्थल पर हैं तो जिम्मेवारियां आप बड़ी आसानी से और बड़े प्रेम से निभाएंगे। वहीं अगर कार्यस्थल पर हैं और किसी कागजात इत्यादि पर आपको साइन करना है तो जरा उसकी जांच एक बार कर लीजिएगा। और घर पे रह करके काम कर रहे हैं तो दिन बहुत बढ़िया है। किसी संकट से मुक्ति मिल जाएगी या किसी कोई बड़ा संकट हल हो जाएगा। जैसे नौकरी अगर हाथ से निकल गई थी तो नौकरी मिल जाएगी, या जिस नौकरी में थे वहीं से सामने से बॉस से आपको उसी नौकरी में बने रहने के लिए सूचना आ सकती है। मिला जुला करके दिन बहुत बढ़िया है। व्यवसायियों के लिए भी दिन सामान्यतः ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। निवेश लाभदायक रहेगा। शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो आज कर सकते हैं, और ऋण लेने की सोच रहे हैं तो अभी इस योजना पर और विचार कर लीजिए, समझ लीजिए कि आपको कितना जरूरत है, कैसे जरूरत है, और फिर प्रयत्न करिए। जीवन साथी के साथ संबंध को मधुर बनाने का प्रयत्न करिए, दिन अच्छा बीतेगा। प्रेमी के साथ अच्छी बातचीत होगी, प्रेम संबंध के लिए दिन बढ़िया। और विद्यार्थियों के लिए, विशेषकर मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत अच्छा है। कोई शुभ समाचार आपको मिलने वाला है। ये परीक्षा में सफलता से संबंधित या कोई ऑनलाइन परीक्षा आपने दी हो उसमें सफलता से संबंधित हो सकता है। स्वास्थ्य सामान्यतः ठीक रहेगा। सिरदर्द से राहत मिलने वाली है। सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ आज करिएगा। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए सफेद है। मीन की बात कर लेते हैं। मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर क्या रहा है। आत्मविश्वास, कॉन्फिडेंस आम दिनों से कहीं ज्यादा रहने वाला है। सरकारी नौकरी में है या किसी भी तरह से कार्यस्थल पर हैं, दिन बड़ा ही शुभ फल देने वाला है। हर तरह से दिन बहुत बढ़िया है। अधिकारियों का सहयोग मिलेगा। अधिकारी आज आपकी तारीफ करेंगे, सम्मान देंगे। और व्यापारी हैं और विशेषकर साझेदारी में व्यापार कर रहे हैं तो एक एक कदम करके आगे बढ़ाइए। आज इनकम होगी और इनकम के साथ साथ आपको सफलता भी मिलने वाली है। कार्यस्थल पर है तो आपके पद को या तो बढ़ाया जाए या आपके कार्यस्थल में कुछ बदलाव किया जाए, आपको बड़ी जिम्मेवारी दी जाए। वहीं घर पे रह करके काम कर रहे हैं तो भी आपके लिए दिन बहुत बढ़िया मुझे दिखाई पड़ रहा है। हर प्रकार से आपको फायदा मिलने वाला है। यानी मिला जुला करके देखा जाए तो कार्यक्षेत्र और घर पे रह करके काम कर रहे हैं तो, कार्यस्थल पर हैं तो, व्यापारी हैं तो ठीक ठाक दिन जाएगा, कहीं कोई चिंता नहीं। आज आपका मन लेखन की ओर भी थोड़ा झुकेगा। अपनी राय आज दूसरे पर थोपने की कोशिश मत करिएगा। प्रेमियों के लिए दिन शुभ फल प्रदान करने वाला है, तो वहीं प्रेमी से सहयोग मिलेगा। दाम्पत्य जीवन सुखद और विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य से संबंधित कुछ परेशानियां हो सकती हैं। बस मसालेदार भोजन से बचिए और आज कुत्ते को कुछ खाने के लिए दीजिए। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।